Hello friends, welcome to R K exam cracker. मैं विष्णु दत्त शर्मा एक बार फिर से आपका आपके अपने YouTube channel R K exam cracker पर स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए जो हरियाणा राज्य है उससे रिलेटेड जो जीके के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि हरियाणा की सभी योजनाएं यानी स्कीम से रिलेटेड है, वो सभी डिस्कस करने वाला हूं। और फ्रेंड्स, इससे पहले भी मैं इस टॉपिक से रिलेटेड एक वीडियो में जो क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करवा चुका हूँ कवर। अगर वो पार्ट आपने अब तक नहीं देखा है तो आप उसको भी जल्द से जल्द देख लीजिए और उन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी याद कर लीजिए। और फ्रेंड्स, जो उसके आगे के नेक्स्ट जो क्वेश्चन बचे हैं वो अभी मैं आज की इस वीडियो में करवाऊंगा। इन क्वेश्चन को भी बिल्कुल ध्यान से देखिए। और फ्रेंड्स, जो ये मैं यहाँ पर आपके लिए क्वेश्चन कलेक्ट करके लाता हूँ, ये बहुत ही सिलेक्टेड और अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं। आप जैसे ही इन क्वेश्चन को देखेंगे आपको पता चल जाएगा कि इन लेवल का जो क्वेश्चन है इनमें कैसा लेवल है। जो एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं उसी लेवल के ये मैं यहाँ पर क्वेश्चन करवाता हूँ। और जो आने वाले अभी हरियाणा पुलिस और जो पटवारी, ग्राम सचिव और बाकी जितनी भी हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन की कमीशन, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की परीक्षाएं हैं, उनमें ये बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं आपके लिए। इसलिए बिल्कुल ध्यान से वीडियो को देखिए और एक एक क्वेश्चन को बिल्कुल ध्यान से याद कर लीजिए। और फ्रेंड्स, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। उससे आपको हमारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन लगातार मिलते रहेंगे और आप आसानी से हमारी वीडियोज़ को देख पाएंगे। तो देखते हैं आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो देखते हैं, हरियाणा में संचालित सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का संबंध है। हरियाणा में एक कार्यक्रम है, एक स्कीम है सरकार आपके द्वार, इसका संबंध किस चीज़ से है? सही ऑप्शन होगा हमारा यहाँ पे ऑप्शन ए, उत्तम पशु चिकित्सा सेवा उपलब्ध करवाना। यानी जो उत्तम पशु चिकित्सा है, पशुओं को जो उनकी इलाज करना, इसकी सेवा के लिए कार्यक्रम है सरकार आपके द्वार। इसको मतलब इस क्वेश्चन को अलग से भी, इसको अलग फॉर्म में भी पूछा जा सकता है, इसलिए आप इस स्कीम को याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृषक उपहार योजना। जो कृषक उपहार योजना है, स्कीम है, उसके अंतर्गत कितनी राशि के अधिक से अधिक उपज मंडी में बेचने पर उपहार कूपन दिए जाते हैं? तो ये योजना है, इसके तहत सही आंसर होगा यहाँ पे हमारा ऑप्शन सी, पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा की अगर कोई किसान उपज को अपनी मंडी में बेचता है तो उसको उपहार के रूप में कुछ कूपन दिए जाते हैं, कुछ उस पर अलग अलग स्कीम्स में कूपन दिए जाते हैं, उसमें उसको उपहार मिलते हैं, प्राइज मिलते हैं। हरियाणा में कृषक उपहार योजना, इसी योजना से रिलेटेड एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, जो कृषक उपहार योजना है उसकी शुरुआत कब की गई हरियाणा में? एग्जैक्ट डेट पूछी गई यहाँ पर। सही आंसर होगा ऑप्शन डी, दो अक्टूबर दो हज़ार को महात्मा गांधी के जन्मदिन पर ये योजना शुरू की गई थी, कृषक उपहार योजना। राज्य में शिक्षित बेरोजगार हेतु बेरोजगारी भत्ता योजना कब से आरंभ की गई? जो हरियाणा राज्य है उसमें जो पढ़े लिखे बेरोजगार व्यक्ति हैं जिनको अब तक नौकरी नहीं मिली है, उनको बेरोजगारी भत्ता अलाउंस देने की योजना कब शुरू की गई? उसकी भी देखिए जो एग्जैक्ट डेट पूछी जाती है एग्जाम से योजनाओं से रिलेटेड, इसलिए एक एक डेट को आप याद कर लीजिए, बार बार क्वेश्चन को प्रैक्टिस करिए, उससे आपको ये याद हो जाएंगे। सही आंसर होगा ऑप्शन सी, एक नवंबर 2005 को, यानी जो हरियाणा दिवस होता है एक नवंबर को ही, उसी दिन ये 2005 को ये योजना शुरू की गई हरियाणा राज्य सरकार द्वारा। वनों की रक्षा के लिए चलाए गए कार्यक्रम का क्या नाम है? हरियाणा में जो वन है, जो वृक्षों की रक्षा के लिए एक कार्यक्रम चलाया गया, उसका इनमें से क्या नाम है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, एक बच्चा एक पेड़। ये वनों की सुरक्षा के लिए एक अभियान चलाया गया, कार्यक्रम चलाया गया। वृद्धावस्था भत्ता योजना, जो वृद्ध लोग हैं, जो बड़े बूढ़े लोग हैं, यानी सीनियर सिटीजन हैं, उनके लिए वृद्धावस्था सम्मान भत्ता योजना हरियाणा के किस आयु के गरीब एवं जरूरतमंद व्यक्तियों के लिए शुरू की गई है? तो ये आयु वर्ग पूछा गया है। सही आंसर होगा ऑप्शन ए, साठ वर्ष की उम्र पर, यानी साठ वर्ष का जब कोई भी व्यक्ति वृद्ध हो जाता है, बूढ़ा हो जाता है, उसके बाद से उसको ये भत्ता मिलना शुरू हो जाता है। अठारह अक्टूबर 2015 को हरियाणा सरकार द्वारा कौन सी योजना को स्वीकृति दी गई? 2015 की एक इम्पोर्टेंट योजना पूछी गई है, तो 18 अक्टूबर 2015 को जो योजना शुरू की गई उसका सही आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन बी, स्वाधार गृह योजना। स्वाधार गृह योजना 18 अक्टूबर 2015 को शुरू की गई हरियाणा राज्य सरकार द्वारा। स्वाधार गृह योजना का उद्देश्य क्या है? इसी से रिलेटेड एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, इसका उद्देश्य क्या है इस योजना का? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, कठिन परिस्थितियों में पीड़ित महिलाओं के सहायक संस्थागत फ्रेमवर्क तैयार करना, यानी जो मुश्किलों में फंसी हुई महिलाएं हैं उन पीड़िताओं को जो है इसके अंतर्गत सहायता प्रदान की जाती है, उनके लिए एक योजनाएं अलग-अलग बनाई जाती हैं, उनको सुविधाएं दी जाती हैं स्वाधार गृह योजना के अंतर्गत। तो इसकी हमको डेट भी पता होनी चाहिए और इसका उद्देश्य क्या है, किस चीज़ से रिलेटेड है स्कीम, ये भी पता होना चाहिए। सॉरी, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं, उनके संदर्भ में बताना हो उनमें से कौन सा सत्य है, ओके, और कौन सा गलत है। सही पहला जो कथन है वह है मलिन आबादी क्षेत्र में राज्य शहरी स्वास्थ्य मिशन की शुरुआत की गई, और दूसरा है लड़कियों की शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए पिछड़े क्षेत्रों में कस्तूरबा गांधी बालिका दिवस विद्यालय स्थापित किया गया है। तो ये हमें योजनाओं से रिलेटेड कुछ तथ्य दिए गए हैं, कथन दिए गए हैं, उनमें बताना है कौन सी सही है कौन सी गलत है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा जो वो होगा हमारा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। जो एक और दो दोनों कथन है वो सत्य है। तो याद करिए, इनसे अलग से क्वेश्चन भी आ सकता है। कस्तूरबा गांधी बालिका विश्वविद्यालय जो स्थापित किए गए वो लड़कियों की शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए पिछड़े क्षेत्रों में, और जो मलिन आबादी क्षेत्र है उनमें राज्य शहरी स्वास्थ्य मिशन की शुरुआत की गई है हरियाणा राज्य सरकार द्वारा। तो दोनों कथन हमारे सत्य हैं इस क्वेश्चन में।
थारी पेंशन थारे पास योजना की शुरुआत हरियाणा के मुख्यमंत्री ने किस शहर से की? जो ये मुख्यमंत्री ने योजना शुरू की थारी पेंशन थारे पास योजना, ये चंडीगढ़ से शुरू की। सही आंसर ऑप्शन बी होगा यहाँ पे हमारा, चंडीगढ़ शहर से इसकी योजना की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन 51, महात्मा गांधी स्वावलंबन पेंशन योजना जो पेंशन की एक स्कीम है उसको कब शुरू किया गया, कौन से साल में? सही आंसर होगा हमारा यहाँ पे ऑप्शन डी, 2010-11 में महात्मा गांधी स्वावलंबन पेंशन योजना शुरू की गई। निम्न में कौन सा कथन गलत है? एक बार फिर से कथन वाला क्वेश्चन है, कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, कथन दिए गए हैं, उनमें हमको बताना कौन सा गलत है। इनमें से चार ऑप्शन में से तीन सही है लेकिन एक गलत है। पहला जो ए ऑप्शन है वह यह स्वैच्छिक संस्थाओं के माध्यम से क्रियान्वित होती है। एक योजना के बारे में पूछा गया, यह children in need of care and protection scheme. Okay, इस योजना के बारे में ये बताया गया है कि ये बच्चों के पालन पोषण से संबंधित है और ऑप्शन ए में है स्वैच्छिक संस्थाओं के माध्यम से क्रियान्वित होती है और यह सार्वजनिक संस्थाओं द्वारा क्रियान्वित की जाती है और इसके तहत दी जाने वाली राशि है जो वह छः सौ रुपये प्रति माह, यानी हर महीने छः सौ रुपये। तो इनमें से जो गलत ऑप्शन है वो होगा हमारा ऑप्शन सी, यह सार्वजनिक संस्थाओं द्वारा क्रियान्वित होती है। तो ये ऐसा नहीं है, ये होती है हमारी स्वैच्छिक संस्थाएं, जो हमारी वॉलंटरी जो संस्थाएं हैं जो अपने आप काम करती हैं उनके द्वारा ये, उनके माध्यम से ये जो है स्कीम होती है children in need of care and protection scheme. Okay, तो ये बाकी तीन कथन हमारे सही हैं और सी ऑप्शन है जो वो गलत है। तो बाकी तीन को भी आप अच्छे से याद कर लीजिए, उन पे से अलग से एक क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। निम्न कथन पर विचार करें। पहला कथन है फरीदाबाद में रंगाई यूनिटों के लिए जो साझा मलजल परिशोधन संयंत्र है वो लगाया जा रहा है। फिर चौधरी देवीलाल के नवासीवें जन्मदिन पर जन्मदिवस पर 25 सितंबर 2002 को था जो उस पर देवी रूपक योजना शुरू की गई और ग्रामीण महिलाओं के मनोरंजन हेतु प्रत्येक खंड में महिलाओं के लिए खेल प्रतियोगिता आयोजन कराने की योजना शुरू की गई है। तो इन कथनों को बताना कौन सा सही है। तो यहाँ पे हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, जो दो और तीन है वो सही है हमारे ऑप्शन। ये खेल प्रतियोगिताएं शुरू की गई हैं महिलाओं के लिए और चौधरी देवीलाल के जन्मदिवस पर जो देवी रूपक योजना शुरू की गई। लेकिन फरीदाबाद में रंगाई की यूनिट है जो वो गलत है हमारा, ये फरीदाबाद में नहीं स्थापित की जा रही। तो इस तरह से कथनों से रिलेटेड जो स्टेटमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, तो इसलिए आप इनको बिल्कुल ध्यान से कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आज का, हरियाणा हरिजन कल्याण निगम की स्थापना कब हुई? ये एक निगम है, लिमिटेड है, उसकी पूछी गई है। तो हरियाणा हरिजन कल्याण निगम की स्थापना हुई थी जनवरी 1971 में। सही आंसर होगा ऑप्शन डी। अनुसूचित जाति की छात्राओं के लिए जो छात्रावास निर्माण हेतु राज्य में कौन सी योजना चलाई जा रही है? जो एस सी एस टी या पिछड़ी जातियों की जो छात्राएं हैं, नोट करेंगे छात्राएं यानी लड़कियों के लिए स्कीम है, उसमें जो छात्रावास उनके हॉस्टल बनाने के लिए कौन सी योजना है? सही आंसर होगा हमारा यहाँ पे जो ऑप्शन ए, बाबू जगजीवन राम योजना। और ये जो योजना शुरू की गई थी इसको 2018 में शुरू किया गया था। ओके, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। राज्य में व्यावसायिक सूचना व्यावसायिक मार्गदर्शन केंद्रों द्वारा प्रदान की जाती है, तो किन केंद्रों के द्वारा ये प्रदान की जाती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पूछा गया किन केंद्रों द्वारा ये सूचना दी जाती है। तो सही आंसर होगा हमारे यहाँ पे ऑप्शन डी। जो ऑप्शन डी है यानी उपरोक्त सभी, जो तीनों हैं ग्रुप गोष्ठियों द्वारा भी प्रदान की जाती है, व्यावसायिक प्रवचनों द्वारा और व्यावसायिक मार्गदर्शन सप्ताह के माध्यम से। तो तीनों ऑप्शन यहाँ पे हमारे सही होंगे, सभी ऑप्शन सही होंगे। हरियाणा राज्य के किस मंत्रालय को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम के अंतर्गत नोडल मंत्रालय बनाया गया? यानी जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ है वो कार्यक्रम किस मंत्रालय के अंदर है? मेन मंत्रालय, मेन मिनिस्ट्री कौन सी है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, सॉरी सही ऑप्शन होगा इसका ऑप्शन सी, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। यानी जो women and child development development ministry है उसके अंडर ये कार्यक्रम चलाया जा रहा है। फेयर प्ले स्कॉलरशिप कार्यक्रम किससे संबंधित है? तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन बी, खिलाड़ियों के प्रोत्साहन हेतु, जो अच्छा खेलता है उसको स्कॉलरशिप दी जाती है, इसलिए ये खिलाड़ियों से रिलेटेड स्कीम है। वृद्धावस्था पेंशन शुरू करने वाला हरियाणा देश का कौन सा राज्य है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, प्रथम। हरियाणा पूरे जो भारत में पहला राज्य है जिसने वृद्धावस्था वृद्धावस्था पेंशन की योजना शुरू की। नेक्स्ट है, 8 मई 2015 को कौन सी योजना की शुरुआत हरियाणा में की गई? चार योजनाएं दी गई हैं, पूछा गया 8 मई 2015 को किस योजना की शुरुआत की गई? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, अटल पेंशन योजना की शुरुआत 8 मई 2015 को की गई है इन योजनाओं में से। स्कूली छात्रों के नेतृत्व गुणों को विकसित करने के लिए जो स्कूल में छात्र पढ़ रहे हैं उनमें यूथ लीडरशिप के जो कार्यक्रम है उनमें जो लीडरशिप के गुण हैं उनको विकसित करने के लिए ये कहाँ पर शुरू किए गए, ये कार्यक्रम है जो कहाँ पर शुरू किया गया? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, मेवात में ये शुरू किया गया है। स्वास्थ्य आपके द्वार योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई? जो स्वास्थ्य आपके द्वार योजना है इससे पहले भी एक क्वेश्चन आ चुका है, वो कौन से साल में ये शुरू की गई थी? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, नवंबर 2003 में ये योजना शुरू की गई है। फ्रेंड्स, योजनाओं से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए बार बार पूछे जा रहे हैं, इनको बिल्कुल ध्यान से याद कर लीजिए। बेटी का सलाम राष्ट्र के नाम अभियान हरियाणा सरकार के किस विभाग द्वारा चलाया जा रहा है? ये एक अभियान है, एक कैंपेन है, बेटी का नाम राष्ट्र के नाम। तो ये हरियाणा राज्य सरकार का जो विभाग है इसको चला रहा है वो है ऑप्शन ए, महिला कल्याण विभाग, यानी वुमेन वेलफेयर डिपार्टमेंट। राज्य सरकार द्वारा हरियाणा के शारीरिक व मानसिक रूप से जो विकलांग है, यानी जो फिजिकली और मेंटली हैंडीकैप व्यक्ति हैं, पर्सन है, उनके लिए एक विकलांग पेंशन योजना है जो किस आयु के व्यक्तियों पर लागू की जाती है, यानी किस आयु के लोगों को इसके अधीन, इसके तहत जो है पेंशन मिल रही है। तो यहाँ पर हमारा जो सही आंसर होगा वो यहाँ पर देखते हैं, इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन डी सही। 18 वर्ष या उससे अधिक के जो विकलांग पुरुष हैं उनको, पुरुष या महिला है जो भी व्यक्ति है उसको ये पेंशन योजना शुरू की गई है उनके लिए। हरियाणा में नरेगा की शुरुआत, जो नरेगा योजना है उसकी शुरुआत हरियाणा में कब हुई थी? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, 2 फरवरी 2006 को। और भारत में भी ये 2 फरवरी 2006 को शुरू हुई थी। और सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा हरियाणा में ये दो जो ज़िले हैं इसके डिस्ट्रिक्ट हैं वो है सिरसा और महेंद्रगढ़, उनमें शुरू की गई थी। उसके बाद 2007 में इसको अम्बाला और मेवात में शुरू किया गया और फिर 2008 में पूरे हरियाणा में इसको लागू किया गया था। 1 अप्रैल 2008 से हरियाणा के शेष कितने जिलों में नरेगा योजना की शुरुआत की गई? तो पूछा गया है दो, मैंने आपको बताया था अभी दो हज़ार आठ में सभी जिलों में ये लागू कर दी गई। तो पूछा गया 2008 में कितने शेष जिलों में ये लागू की गई? तो सही आंसर होगा हमारे यहाँ पे ऑप्शन डी, 16 जिलों में। 4 जिलों में पहले हो चुकी है, 2 में एक बार और 2 में एक बार, और उस समय पे हरियाणा में 20 जिले थे तो 16 जिलों में बाकी में ये 2008 को शुरू की गई। कौन सी योजना हरियाणा राज्य सहकारी कृषि एवं ग्रामीण विकास द्वारा विकास बैंक द्वारा आरंभ की गई है? तो हरियाणा का जो सहकारी बैंक है उसके द्वारा इनमें से कौन सी योजना शुरू की गई? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, इंदिरा आवास योजना हरियाणा का जो शहरी कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक है उसके द्वारा शुरू की गई है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रदेश में अस्वस्थ व्यवसाय में लगे अनुसूचित जाति के बच्चों के लिए किस स्थान पर छात्रावास बनाए जा रहे हैं? तो इसका आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी, जो करनाल, अंबाला, फरीदाबाद, इन सभी स्थानों पर ये जो है हॉस्टल छात्रावास बनाए जा रहे हैं अनुसूचित जाति के बच्चों के लिए। हरियाणा सरकार ने हाल ही में खालिस्तान के लिए पेंशन योजना की घोषणा शुरू की है। तो इनमें से हमको सही आंसर चुनना है, किन के लिए अभी हाल ही में करंट में अभी पेंशन योजना शुरू की है। सही आंसर होगा ऑप्शन ए, पत्रकार हैं जो जर्नलिस्ट हैं उनके लिए अभी हरियाणा सरकार ने हाल ही में पेंशन की योजना तैयार की है, शुरू की है।
शहरी क्षेत्रों के विकास के लिए हरियाणा जो सरकार है उसके द्वारा कौन सी योजना की घोषणा की गई है? सही आंसर होगा हमारा यहाँ पे ऑप्शन डी, मंगल नगर विकास योजना। इसका संबंध है जो शहरी क्षेत्रों के विकास से है। इसको घुमा फिरा के भी कुछ पूछा जा सकता है, मंगल विकास नगर योजना किससे संबंधित है? तो ये शहरी जो क्षेत्र है उसके विकास से संबंधित है, ग्रामीणों में ये नहीं है। राष्ट्रीय कृषि विकास योजना यानी आर के वी वाई है जो ये योजना, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा जो वो होगा हमारा ऑप्शन ए, कृषि और संबंध क्षेत्र में जो है चार प्रतिशत वार्षिक वृद्धि करना इस योजना का मेन लक्ष्य है, उद्देश्य है। हरियाणा सरकार द्वारा लागू प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना है जो वो किस आयु वर्ग के निवासियों को बीमा कवर प्रदान करती है? जो केंद्र सरकार की प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना है वो हरियाणा में पूछा गया कौन सी आयु वर्ग के निवासियों को ये बीमा देती है, उनका बीमा किया जाता है इसके अंडर में। सही आंसर होगा ऑप्शन डी, 18 से 70 वर्ष का जो आयु वर्ग के लोग हैं उनको ये प्रदान किया जाता है। हरियाणा के मुख्यमंत्री ने 30 विभिन्न विभागों की 250 योजनाओं और कार्यक्रमों के बारे में जानकारी देने के लिए कौन सी मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की है, कौन सी मोबाइल ऐप लॉन्च की है? तो ये आप याद रखेंगे, सही आंसर होगा ऑप्शन बी, ई सेवा। ई सेवा के नाम से ये मोबाइल एप्लीकेशन शुरू की गई है हरियाणा राज्य सरकार द्वारा, यहाँ के मुख्यमंत्री ने इसकी शुरुआत की है। हरियाणा के मुख्यमंत्री ने खालिस्तान के लिए तीर्थ दर्शन योजना की घोषणा की है। जो मुख्यमंत्री है हरियाणा के, उन्होंने तीर्थ दर्शन नाम की योजना है वो किन के लिए घोषित की है? तो सही आंसर होगा हमारा यहाँ पे ऑप्शन है जो ऑप्शन बी, हरियाणा के जो वरिष्ठ नागरिक, जो सीनियर सिटीजन है, जो बड़े बूढ़े वृद्ध लोग हैं, उनके लिए तीर्थ दर्शन, उनको काफ़ी सारे तीर्थों के दर्शन कराए जाएंगे इस योजना के तहत, और जो इसका जो खर्चा होगा वो हरियाणा सरकार देगी। हरियाणा राज्य की कौन सी योजना क्रियाकलाप उन्मुख शिक्षा की अवधारणा पर आधारित है? जो शिक्षा की ये अवधारणा है उस पर कौन सी योजना, इन ऑप्शन में से कौन सी योजना आधारित है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, मुख्यमंत्री शिक्षा दीक्षा योजना है जो इस जो ये उन्मुख शिक्षा है उसकी अवधारणा पर आधारित है। तो सही आंसर ऑप्शन डी होगा इस क्वेश्चन का। हरियाणा सरकार पोलैंड के पैटर्न पर, यह भी याद करेंगे हम कौन से पैटर्न पर, किस देश का ये पैटर्न है, ये पोलैंड का पैटर्न। इस पैटर्न पर जो है इलेक्ट्रिक बसों चलाने की योजना है वो कहाँ पर बनाई जा रही है? हरियाणा सरकार द्वारा। तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन बी, गुरुग्राम। जो गुरुग्राम है वहाँ पर हरियाणा सरकार पोलैंड के पैटर्न पर, जैसी पोलैंड के पोलैंड में जो बसें चलती हैं इलेक्ट्रिक बसें, उसके पैटर्न पर ही वहाँ पर बसें चलाएगी। हरियाणा के बेरोजगार नौजवानों के लिए कौन सी योजना शुरू की गई है? जो बे, बेरोजगार युवा लोग हैं हरियाणा में, उनके लिए योजना शुरू की गई है, वो है ऑप्शन सी सही होगा, सक्षम युवा योजना। इसके तहत बेरोजगारों को भत्ता दिया जाता है, उनको जो है रोजगार भी दिया जाता है।
हरियाणा राज्य की वर्तमान सरकार ने पंजीकृत श्रमिक यानी जो लेबर है हमारे, जो रजिस्टर्ड लेबर है, उनको जो दी जा रही दिव्यांग पेंशन है उसको कितने गुना बढ़ाया है अभी करंट में? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, दस गुना। दस गुना इनकी पेंशन को बढ़ा दिया गया है, इंक्रीज किया गया है। मुख्यमंत्री सामाजिक समरसता अंतर्जातीय विवाह शगुन योजना, जो विवाह से रिलेटेड, शादी से रिलेटेड जो अंतर्जातीय विवाह किए जाते हैं उनसे रिलेटेड ये मुख्यमंत्री की जो है सामाजिक समरसता योजना है, उसके तहत जो देय राशि, जो राशि दी जाती है पता सॉरी पचास हज़ार, उसको बढ़ाकर अभी वर्तमान में कितना किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, एक लाख रुपए अभी ये राशि कर दी गई है, पहले पचास हज़ार दी जाती थी। हरियाणा राज्य में परिवारों को मिल रहा जो उज्ज्वला योजना, जो उज्ज्वला योजना है जो भारत सरकार की, उसके तहत जो परिवारों को जो फ़ायदा मिल रहा है उसमें कौन सा जिला नंबर एक पर है? तो सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी, सिरसा जिला उज्ज्वला योजना में सबसे ज़्यादा फ़ायदा इसको मिल रहा है, ये नंबर वन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हरियाणा सरकार ने कितने जिलों में मातृत्व लाभ कार्यक्रम, ध्यान देंगे मातृत्व लाभ कार्यक्रम है जो वो लागू करने की स्वीकृति कितने जिलों में दी है अभी हाल ही में? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, बाईस जिलों में। सभी जो बाईस जिले हैं उन सभी में ये लागू करने की स्वीकृति परमिशन दे दी गई है। दीनबंधु सॉरी सरकार दीनबंधु हरियाणा ग्राम उदय योजना के माध्यम से कितने छोटे बड़े गांवों का विकास कर रही है? तो यहाँ पर सही आंसर होगा जो इस योजना के तहत जो विकास किया जा रहा है वो पंद्रह सौ आबादी से तीन हज़ार पंद्रह सौ गाँवों का, सॉरी ये पंद्रह सौ गाँवों का विकास कर रही है और आबादी है तीन हज़ार से लेके दस हज़ार। जिन गाँवों की आबादी तीन हज़ार से दस हज़ार तक है, ऐसे पंद्रह सौ गाँवों का जो ये योजना है हरियाणा ग्राम उदय योजना, इसके तहत हरियाणा सरकार विकास कर रही है। ओके, नेक्स्ट, हरियाणा में स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए जो नए नए उद्योग हैं, स्टार्टअप हैं, उनको बढ़ावा देने के लिए कीस्टोन नॉलेज पार्क है जो वो कहाँ पर स्थापित होगा? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, ये गुरुग्राम में स्थापित होगा। मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना की जो वित्तीय सहायता है उसको प्राप्त करने के लिए जो आवेदक है, यानी जिसको वो सहायता मिलनी है, जिसको फ़ायदा मिलना है, पैसे मिलने हैं, उसको विवाह से कितने दिन पहले ऑनलाइन आवेदन प्रेषित कर सकते हैं? तो ये जो आ, हमको ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करनी होती है ये तीस दिन पहले करनी होती है, ऑप्शन ए सही होगा। ओके, हरियाणा में जो सामाजिक सुरक्षा योजनाओं की राशि है वो बैंक खातों में जमा कराने के लिए, सॉरी हरियाणा में जो सामाजिक सुरक्षा योजनाओं की राशि बैंक खातों में जमा कराने के लिए एक योजना प्रारंभ की गई है, उसका क्या नाम है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, थारी पेंशन थारे पास। ओके, तो उनके बैंक खातों में यह जमा हो जाएगी और इसकी शुरुआत की गई है 4 अगस्त, याद करेंगे डेट भी, 4 अगस्त 2015 को। ओके, और इसका जो मंत्रालय है, जो विभाग है, वो है सामाजिक सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग, यानी social justice and empowerment department है। ओके, तो फ्रेंड्स जो ये योजनाओं से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो हमने आज कवर कर लिए। आशा करता हूँ मैंने जो जो यहाँ पर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कराए ये आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे और आपको ये पसंद भी आए होंगे। और फ्रेंड्स जैसा मैंने यहाँ पर क्वेश्चन कराए हैं आपको देखकर पता भी लग गया होगा कि जो परीक्षा के लिए यानी जो एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो ही मैंने यहाँ पर कवर कराए हैं और ये आपके एग्जाम्स में आने भी वाले हैं, इसलिए बिल्कुल ध्यान से वीडियोज़ को देखिए और एक एक क्वेश्चन को याद कर लीजिए। तो फ्रेंड्स आज के जो इन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ ही वीडियो को समाप्त करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोज़ जो मैं इस चैनल पर लेकर आ रहा हूं अगर आपको पसंद आ रही हैं तो वीडियोज़ को लाइक ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के बीच शेयर भी कीजिए। और फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, उससे आपको हमारी वीडियोज़ के जो मैं यहाँ पर डेली क्लासेज लेकर आता हूँ, डेली वीडियोज़ लेकर आता हूँ, उनके नोटिफिकेशन जल्द ही मिल जाएंगे और आप आसानी से वीडियोज़ को देख पाएंगे। तो फ्रेंड्स आज के इन क्वेश्चन के साथ ही आज की वीडियो को, आज के इस पार्ट को समाप्त करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में और अच्छे इंपॉर्टेंट टॉपिक और अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तो फ्रेंड्स थैंक यू।